हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का। आज हम लोग लाइफ साइंस स्टार्ट करने वाले हैं एंड लाइफ साइंस में जो सबसे पहला चैप्टर हम लोगों का जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है cell division and cell cycle. Cell division and cell cycle ये हम लोग पढ़ने वाले हैं आज के इस वीडियो में। ये चैप्टर थोड़ा लेंदी है तो हो सकता है तीन चार लेक्चर ये चैप्टर कवर कर ले, क्योंकि ये चैप्टर जो है बहुत ही ज़्यादा लेंदी चैप्टर है और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग चैप्टर भी है। और इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं कि इस चैप्टर में आप लोगों को बहुत सारा वर्ड जो है वो याद करना होगा, तो इस बात पे आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा कि आपको बहुत सारा वर्ड जो है इस चैप्टर में याद करना पड़ेगा, ठीक है, रटना पड़ेगा बहुत सारा वर्ड, क्योंकि वर्ड इसमें ऐसा ऐसा है जो आपको कंफ्यूजिंग लगेगा, लेकिन अगर उसको आप पाँच से दस बार पढ़िएगा या फिर याद कीजिएगा तो आपको वो वर्ड ईजी लगने लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहला बेसिक जो टिप यहाँ पे यही है इस चैप्टर के लिए कि आप जो है इस चैप्टर को अच्छे से दो से तीन बार चार बार पूरा बुक में जो आपका चैप्टर है लाइन बाय लाइन उसको अच्छे से पढ़िएगा, ताकि एक एक वर्ड आपको अच्छे से प्रोनाउंस कर सके आप, ठीक है, क्योंकि इस चैप्टर में बहुत सारा ऐसा वर्ड है जो आपसे प्रोनाउंस अच्छा से नहीं हो पाएगा, तो आप लोग इसको एक बार ध्यान दीजिएगा और चैप्टर को अच्छे से आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग cell division and cell cycle start करते हैं। बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करूंगा ताकि आपका इस चैप्टर में कोई भी डाउट बाकी ना रहे, कोई भी कंफ्यूजन बाकी ना रहे और सब कुछ इजीली क्लियर हो जाए और एग्जाम में मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स भी स्कोर हो पाए। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना है कि क्रोमोसोम किसको कहते हैं, ठीक है, क्योंकि पूरा जो चैप्टर है ये क्रोमोसोम के अराउंड में ही घूमेगा, ठीक है। पहले ही मैं आप लोगों को बता दूं कि पूरा चैप्टर जो है हमारा वो क्रोमोसोम के अराउंड में ही घूमेगा, तो इसीलिए क्रोमोसोम के बारे में अच्छे से आप समझ लीजिए, क्योंकि जब हम लोग स्टार्ट करेंगे cell division जैसे कि माइटोसिस, आमाइटोसिस और मियोसिस, ये सब जब पढ़ेंगे तो उस वक्त भी हमारा क्रोमोसोम का बहुत काम आएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम लोगों को क्रोमोसोम पूरा बेसिक से लेकर अच्छे से पता होना चाहिए। तो सबसे पहले क्रोमोसोम का डेफिनेशन देख लेते हैं कि आखिरकार क्रोमोसोम का मतलब क्या होता है। तो डेफिनेशन आप यहाँ पे पढ़ लीजिए क्या लिखा हुआ है, the intercellular the intracellular gene bearing self dividing fixed number rod shaped structures, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक और बात आपको बता दूं कि जब भी आप कभी डेफिनेशन वगैरह किसी चीज का पढ़िएगा तो उसको तोड़ तोड़ कर पढ़िएगा, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे पढ़ रहा हूं कि the intracellular gene bearing self dividing, इससे क्या हो रहा है कि मुझे पता चल रहा है कि ये बताना क्या चाह रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने पढ़ा सेल्फ डिवाइडिंग, इसका मतलब ये हुआ कि ये बताना चाह रहा है कि ये खुद से डिवाइड हो सकता है। उसके बाद आप पढ़िएगा फिक्स्ड नंबर, यानी कि इसका जो नंबर होता है सेल में वो कांस्टेंट होता है, फिक्स्ड रहता है, ठीक है। फिर यहाँ पे बोल रहा है रॉड शेप्ड स्ट्रक्चर, इसका मतलब क्या हुआ कि ये इसके स्ट्रक्चर के बारे में बता रहा है कि इसका स्ट्रक्चर कौन से शेप का होगा, इसका स्ट्रक्चर जो होगा वो रॉड शेप का होगा, ठीक है। तो इसीलिए आप जब भी डेफिनेशन पढ़िएगा तो उसको तोड़ तोड़ कर पढ़िएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक बार स्टार्ट किए और the intercellular gene bearing self dividing ऐसे करके नहीं पढ़ना है, तोड़ तोड़ के पढ़ना है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो आगे पढ़ते हैं हम लोग क्या लिखा हुआ है कि the intra Gene bearing, self dividing, fixed number rod shaped structures which become clearly visible during metaphase and anaphase of cell division are known as chromosomes that controls all cellular activities, that control all cellular activities। ठीक है, तो इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं कि आखिरकार क्रोमोसोम का मतलब हो क्या रहा है। देखिए, क्रोमोसोम जो है वो सेल का ऐसा हिस्सा है, सेल के अंदर ऐसा पार्ट है जो खुद से डिवाइड हो सकता है, उसका नंबर जो है वो फिक्स्ड रहता है, उसका शेप जो है वो रॉड शेप का है, और वो जो हिस्सा है जिसको हम लोग क्रोमोसोम बोल रहे हैं वो हमारा मेटाफेज एंड एनाफेज के दौरान, अब ये मेटाफेज और एनाफेज क्या है ये आप लोगों को पता चलेगा कब, जब हम लोग cell division पढ़ेंगे, यानी कि जब हम लोग माइटोसिस जब पढ़ेंगे तब आप लोगों को समझ में आएगा कि ये मेटाफेज जो यहाँ पे लिखा हुआ है उसका मतलब क्या होता है और ये जो एनाफेज यहाँ पे लिखा हुआ है उसका मतलब क्या होता है। बेसिकली अभी के लिए इतना जानिए कि हमारा माइटोसिस के अंदर जो स्टेप्स है उस स्टेप में से ये एक स्टेप है, ठीक है, ये एक स्टेज है, मेटा, ये एक स्टेप है माइटोसिस के अंदर, ठीक है। माइटोसिस एक तरह का cell division है जो हम लोग फर्दर इसमें पढ़ेंगे। तो बेसिकली क्रोमोसोम क्या हुआ, क्रोमोसोम हमारा सेल के अंदर होता है और वो सेल का एक ऐसा हिस्सा है जो खुद से डिवाइड हो सकता है, उसका नंबर जो है वो फिक्स्ड होता है, उसका शेप जो है वो रॉड शेप होता है, ठीक है। रॉड शेप आप समझ ही रहे होंगे। बाय द वे मैं आपको यहाँ पे एक पिक्चर दिखा दूं, इमेज दिखा दूं, जिससे आपको समझ में आए कि क्रोमोसोम आखिरकार किसको कहा जाता है। तो देखिए बेसिकली क्रोमोसोम तो बहुत तरीके का उसका डायग्राम बन सकता है, लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही सिंपल सा डायग्राम आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्रोमोसोम का, ठीक है। ये एक सिंपल सा डायग्राम आपको यहाँ पे क्रोमोसोम का दिख रहा होगा, इसी को बेसिकली हम लोग बोलते हैं क्रोमोसोम। इसका शेप आप देखिए, ये रॉड शेप का है, यहाँ पे देखिए ये रॉड शेप का है, तो इसीलिए यहाँ पे क्या बोला गया था, रॉड शेप। और ये सेल्फ डिवाइडिंग है, ये इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे किस तरह से ये सेल्फ डिवाइडिंग है, ठीक है। तो यही बेसिकली हमारा क्रोमोसोम है। अब बढ़ते हैं आगे। अब हम लोगों को जानना है कि आखिरकार क्रोमोसोम जो है वो कितने तरीके का होता है, कितने तरह का क्रोमोसोम होता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम, ये हम लोगों को अभी पढ़ना है कि कितना टाइप का क्रोमोसोम होता है। तो देखिए क्रोमोसोम बेसिकली हमारा दो टाइप का है, एक क्या है यहाँ पे, एक हमारा है आउटोसोम, क्या है आउटोसोम, एंड दूसरा क्या है, दूसरा अभी हम लोग पढ़ेंगे, उससे पहले हम लोग यहाँ पे डेफिनेशन देख लेते हैं। तो ऑटोसोम जो ऐसा सेल है, ऑटोसोम ऐसा क्रोमोसोम है जो कि किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, हमारा सोमैटिक कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। बॉडी में हमारा जितना भी सोमैटिक कैरेक्टर्स है उस सब के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, ऑटोसोम रिस्पॉन्सिबल होगा। अब फिर से आपको बता दूं कि मैं यहाँ पे क्या बताना चाह रहा हूं कि सबसे पहले तो हम लोगों ने अभी क्रोमोसोम का मतलब समझा कि क्रोमोसोम किसको कहा जाता है। अब जब क्रोमोसोम का हम लोगों ने मतलब समझ लिया तो अब हम लोग क्रोमोसोम का टाइप्स देख रहे हैं, यानी क्रोमोसोम कितने तरह का होता है। तो बेसिकली क्रोमोसोम यहाँ पे दो तरीके का होता है, और अभी हम लोग किसके बारे में पढ़ रहे हैं, पहले तरह के बारे में पढ़ रहे हैं जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, आउटोसोम कहते हैं, ठीक है। अपना नोटबुक और अपने साथ बुक भी लेकर बैठिए और जो जो मैं पढ़ा रहा हूँ बुक के साथ अच्छे से मैच करके डेफिनेशन के साथ देखिए कि आपको कितने अच्छे से समझ में आ रहा है। तो ऑटोसोम किसको कहेंगे, ऐसा क्रोमोसोम जो कि हमारा सोमैटिक कैरेक्टर्स को कंट्रोल करेगा, ऐसा क्रोमोसोम जो कि हमारा बॉडी का सोमैटिक कैरेक्टर्स को कंट्रोल करेगा उसको क्या कहेंगे हम लोग, उसको कहेंगे आउटोसोम कहेंगे। अब यहाँ पे कंफ्यूजन इस बात के ऊपर हो सकता है कि ये सोमैटिक कैरेक्टर क्या है, व्हाट इज सोमैटिक कैरेक्टर, ठीक है। तो उसको यहाँ पे अच्छे से समझिए। देखिए सोमैटिक कैरेक्टर बेसिकली हम लोगों का ये जो हेयर कलर है, ये हेयर कलर क्या है, सोमैटिक कैरेक्टर है, ठीक है। यहाँ पे जो आपको स्किन का यहाँ पे कलर है, यानी स्किन आपका डार्क होगा या फिर लाइट होगा, आप गोरे होंगे या काले होंगे, ये सब किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, ये सब हमारा क्रोमोसोम के ऊपर डिपेंड करता है। एंड क्रोमोसोम का कौन सा हिस्सा, कैसा क्रोमोसोम पे डिपेंड करेगा, ये सब, ये सब डिपेंड करेगा हमारा आउटोसोम के ऊपर, ठीक है। बेसिकली डिपेंड किसके ऊपर कर रहा है, क्रोमोसोम के ऊपर। लेकिन क्रोमोसोम जो है वो दो हिस्से में बढ़ गया है, तो इसीलिए ये सब जो कैरेक्टर है, जैसे कि हम लंबे होंगे या हम नाटे होंगे, हमारा हेयर का कलर क्या होगा, हमारा आई का कलर क्या होगा, ये सब जो डिपेंड करेगा वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, आउटोसोम के ऊपर डिपेंड करेगा। ये सबको कंट्रोल कौन करेगा, ये सबको कंट्रोल करेगा ऑटोसोम। और ऑटोसोम क्या है, हमारा क्रोमोसोम का एक हिस्सा है, एक क्रोमोसोम का टाइप है, ठीक है, एक तरीके का ये क्रोमोसोम है। अब बात करते हैं दूसरे टाइप का क्रोमोसोम। तो दूसरा टाइप का क्रोमोसोम का नाम है हमारा एलोसोम्स। क्या नाम है, एलोसोम्स। अच्छे से इस नाम को पढ़िए एक दो बार, आपको समझ में आ जाएगा क्या है एलोसोम्स। अब एलोसोम का क्या कैरेक्टर है वो देख लेते हैं। देखिए एलोसोम जो है वो रिस्पॉन्सिबल है सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए। अब सेक्स डिटर्मिनेशन का क्या मतलब हुआ कि जो भी बेबी बॉर्न हो रहा है वो आपका मेल होगा या फिर फीमेल, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा हमारा एलोसोम के ऊपर, ठीक है। तो एलोसोम बेसिकली किस चीज के ऊपर, किस क्या करेगा एलोसोम हमारा, किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, एलोसोम सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। यानी जो बेबी बॉर्न होगा वो मेल है, ये सॉरी मेल होगा या फिर फीमेल होगी, उसके वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है हमारा, एलोसोम के ऊपर डिपेंड कर रहा है। और ऑटोसोम के ऊपर क्या डिपेंड कर रहा था, यहाँ पे ऑटोसोम के ऊपर डिपेंड कर रहा था कि उसका आई का कलर क्या होगा, जो बेबी बॉर्न होगा उसका आई का कलर क्या होगा, उसका हेयर का कलर क्या होगा, उसका हाइट क्या होगा, ये सब हमारा ऑटोसोम के ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन वो मेल होगा या फिर फीमेल, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो एलोसोम के ऊपर डिपेंड करेगा। उम्मीद है मैंने आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझा दिया और अब आपका कोई भी डाउट यहाँ पे बाकी नहीं रहा होगा आउटोसोम और एलोसोम में। तो इसमें आप लोग अब कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। बस सिंपल जानिए कि सेक्स डिटर्मिनेशन को छोड़ के बाकी जितना काम है वो सब कौन करेगा, आउटोसोम। सब चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा हमारा, आउटोसोम होगा। और सिर्फ और सिर्फ सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए, यानी जो बेबी बॉर्न होगा वो मेल होगा या फीमेल, वो कौन रिस्पॉन्सिबल है उसके लिए, उसके लिए हमारा एलोसोम रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम के बारे में अच्छे से पढ़ लिया। अब हम लोग फर्दर मूव करते हैं। अब बात करते हैं कि क्रोमोसोम नंबर किसको कहते हैं। देखिए यहाँ पे मैं चैप्टर को इजी बना के आपको समझा रहा हूँ। किस तरह से मैं इजी इस तरह से बना रहा हूँ कि आपको सिर्फ एक एक टॉपिक के ऊपर बात करो। जैसे इससे पहले मैंने क्रोमोसोम का डेफिनेशन दिया था, उसके बाद टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम मैंने बताया, और अब हमारा हेडिंग है क्रोमोसोम नंबर, कि क्रोमोसोम नंबर किसको कहते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो पाएगा। अगर चैप्टर हम लोग ऐसे ही जैसे बुक में लिखा हो ऐसा पढ़ना शुरू कर दे तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाएगा हम लोगों के लिए। तो इसीलिए हम लोग टॉपिक वाइज पढ़ते हैं कि पहले हम लोग क्रोमोसोम पढ़ें, अब टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम पढ़ रहे हैं, और अब हम लोग क्रोमोसोम नंबर पढ़ रहे हैं। जैसे जैसे हम लोगों को टॉपिक समझ में आता जाएगा वैसे वैसे हम लोग फर्दर मूव करते जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका एक टिप रहा कि किस तरह से आप पढ़ाई कीजिएगा। अब यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर का डेफिनेशन क्या है? क्रोमोसोम नंबर का डेफिनेशन में बोला जा रहा है the characteristics number of chromosomes, the characteristic number of chromosomes present in each somatic cell. यहाँ पे देखिए सोमैटिक सेल को मेंशन, मेंशन कर रहा है, ठीक है। The characteristics number of chromosomes present in each somatic cell of an organism which is constant, यानी कि हर ऑर्गेनिजम्स के लिए क्रोमोसोम नंबर कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। इस बात को अच्छे से याद कर लीजिए कि कोई भी ऑर्गेनिजम्स के लिए, एक स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म के लिए हमारा जो क्रोमोसोम का नंबर है वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा ऑलवेज, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है which is constant for any particular species of plant और animal is known as chromosome number. तो chromosome number basically characteristics number of chromosome है, ठीक है, जो कि हर सोमैटिक सेल में प्रेजेंट होता है और इसका नंबर क्या है, कांस्टेंट रहता है। सिंपली आप समझिए कि क्रोमोसोम नंबर का मतलब हो गया क्रोमोसोम का नंबर जो कि हमारा सोमैटिक सेल में प्रेजेंट रहेगा, सिंपल। अब यहाँ पे हम लोग दो तीन एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम लोग अगर ह्यूमन बीइंग का एग्जाम्पल लें तो ह्यूमन बीइंग में नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम होता है 46। कितना है यहाँ पे लिखा हुआ, number of chromosome human being में होता है 46, ठीक है। यहाँ पे टू एन क्यों लिखा हुआ है वो आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल हम लोग इतना समझ लेते हैं कि जो हमारा ह्यूमन बीइंग में क्रोमोसोम नंबर होता है वो होता है 26, यानी कि 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होता है किसमें, ह्यूमन बींग्स में। और एक दो एग्जांपल लेते हैं। एक एग्जांपल यहाँ पे हमारा है हनी बी का। तो हनी बी का जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो होता है 23। दैट मीन्स के हनी बी के अंदर कितना क्रोमोसोम होगा, क्रोमोसोम नंबर क्या है हनी बी का, 23 है। और यहाँ पे एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा सोमैटिक सेल में, ठीक है। अब सोमैटिक सेल किसको कहते हैं वो अभी हम लोग थोड़ी देर में समझेंगे। एक और एग्जांपल यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, वो क्या है हमारा, वो है पी का, ठीक है। पी प्लांट यानी मटर का जो प्लांट होता है उसमें कितना क्रोमोसोम नंबर होता है, तो उसका क्रोमोसोम नंबर होता है 14, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, हो सकता है ये एमसीक्यू वगैरह में आपसे पूछा जाए, तो एक दो आप लोग याद रख लीजिएगा कि हमारा ह्यूमन बीइंग का कितना होता है, ह्यूमन बीइंग का होता है 46 एंड हनी बी का होता है 32 एंड पी प्लांट का होता है 14। तो इसको आप लोग याद रख लीजिएगा, और हो सकता है आपके बुक में दो तीन और दिया हुआ होगा तो उसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब क्रोमोसोम नंबर से हम लोग फर्दर आगे बढ़ते हैं, और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि सोमैटिक सेल क्या होता है उसके बारे में अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो ये आ गया हमारा सोमैटिक सेल, किस चीज को सोमैटिक सेल कहते हैं वो समझते हैं।